नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे कि अगर आप अपने घर पर plaster coat को यूज करना चाहता है और आप लोग चाहता है कि plaster coat में ही हम लोग किसी भी स्टेनर कलर को मिक्स करके अप्लाई कर देंगे और हमें पेंट करने का कोई ज़रूरत नहीं है, तो क्या वाकई ये पॉसिबल है? ये हो सकता है कि डायरेक्ट हम अपने घर पर plaster coat में ही कलर को मिक्स कर देंगे और हमारा घर पेंट हो जाएगा। क्या ये पॉसिबल है कि नहीं है? तो दोस्तों सबसे पहले आपको समझना होगा कि plaster coat में हो या फिर व्हाइट सीमेंट में या फिर प्राइमर में, तभी हम दोस्तों उसमें कलर करके अप्लाई करना चाहेंगे जब हमारे पास उतना बजट नहीं होता है, है ना दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, व्हाइट सीमेंट की केस में भी दोस्तों सेम केस, जेके प्राइम एक्स में भी, एक्सटो केयर में भी दोस्तों, बिरला एक्सटो केयर में भी, plaster coat में भी आप अगर चाहे तो किसी भी कलर को मिक्स करके डायरेक्ट दोस्तों अब अपने घर पर अप्लाई करें, लेकिन फास्ट कोट में आपको अप्लाई करने का कोई भी जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल दोस्तों, मान लीजिए आप लोग plaster coat को अप्लाई करेंगे अपने घर के लिए, तो सबसे पहले दोस्तों एक कोट भैया आपको कर लेना है सीधे, जैसे व्हाइट सीमेंट या फिर प्राइमर का मतलब अप्लाई किया जाता है वैसे ही plaster coat को आपको एक कोट सीधे कर लेना है अपनी वॉल पर, और आपको क्यूरिंग करने का कोई भी जरूरत नहीं है दोस्तों। कि जैसे कि मान लीजिए व्हाइट सीमेंट करने से पहले और बाद में हमें तराई करना होता है, क्यूरिंग करना होता है ना, plaster coat में क्यूरिंग करने का कोई भी जरूरत नहीं है। तो आप अगर चाहता है कि plaster coat में दोस्तों हम कलर डाल के अप्लाई करेंगे तो इसका एक प्रोसेस है, यही है कि आपको फास्ट कोट दोस्तों वैसे ही कर लेना है, मतलब पूरे आपका जो घर है, आपका जो वॉल है उसे सफेद ही कर लेना है। और सफेदी करने के बाद दोस्तों सेकेंड कोट में, सेकेंड कोट में आप लोग स्टेनर मिलाकर उसमें कलर बनाकर आप लोग अगर चाहे आपका मनपसंद कलर दोस्तों, वैसा नहीं कि किसी भी कलर हमें मिल जाएगा, आप जो अपना मर्जी का जो कलर है उसे चूज करके plaster coat पर मिक्सिंग करके आप सीधे अपने घर पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों सेकेंड कोट में। लेकिन दोस्तों एक प्रॉब्लम यही है कि आप लोग दोस्तों जितना मतलब पेंट में जितना कलर होता है, साइन मतलब चमकदार ही देखने को मिलता है ना, तो आप लोग अगर व्हाइट सीमेंट की केस में हो या जेके प्राइमेक्स में या फिर वॉल प्राइमर में या plaster coat में, किसी भी स्टेनर को मिलाकर जब अप्लाई हो जाने के बाद दोस्तों आपको उतना साइन देखने को नहीं मिलेगा, है ना, क्योंकि plaster coat वैसे दोस्तों सफेदी होता है और सफेदी में किसी भी कलर ऐड करने से उसका थोड़ा बहुत कलर भैया आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन आप जितना साइन चाहता है, जितना चमकदार चाहता है, जैसे कि हमें इमल्सन प्लास्टिक पेंट में मिलता है, उतना साइन दोस्तों आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा।
हाँ दोस्तों, आप अगर चाहता है कि भैया हम लोग मतलब हमें पेंट करवाना है और हमारे पास उतना बजट नहीं है, तो दो तीन साल दोस्तों ऐसे ही करने के लिए हम plaster coat में किसी भी स्टेनर को मिलाकर कलर भैया कर देंगे। इन केस में दोस्तों आप लोग बिल्कुल अप्लाई कर सकता है। लेकिन आप अगर सोचता है कि भैया हम लोग परमानेंटली इसी कलर को रखेंगे तो मेरे हिसाब से आपका दोस्तों पैसा बर्बाद होगा, क्योंकि उतना कलर भैया आपको देखने को नहीं मिलेगा जितना इमल्सन पेन में होता है। इसलिए दोस्तों आप अगर चाहता है कि एक दो साल चलेगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, आगे जाके हमें इमल्सन प्लास्टिक पेंट करना है, तो इस केस में आप लोग plaster coat में स्टेनर मिलाकर दोस्तों आराम से अप्लाई कर सकता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्तों plaster coat से जुड़ी अगर आपके मन में कोई भी सवाल या डाउट अभी भी है तो सीधे हमें कमेंट करें, आपका हर सवाल का जवाब दोस्तों जरूर देंगे।